Hello friends, welcome back to edu hub. Friends, आज से जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है राजस्थान के, उनके बारे में आज हम थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। जो जो इम्पोर्टेंट न्यूज़, जो भी शिक्षा से रिलेटेड न्यूज़ है, जो हमारी एजुकेशन से रिलेटेड न्यूज़ है, जो भी उनके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं। तो पहला ये पॉइंट निकल के आता है इसमें कि राजस्थान जो बोर्ड है उनकी जो शेष परीक्षा रह गई है बारहवीं की और दसवीं की, वो स्टार्ट होने वाली है। वो बारहवीं की जो परीक्षा है वो अट्ठारह जून से और दसवीं की जो परीक्षाएँ हैं वो सत्ताईस जून से स्टार्ट होने वाली है। ठीक है फ्रेंड, इसको हम थोड़ा डिटेल में देख लेते हैं। जो माध्यमिक शिक्षा बोर्ड है उसकी वेबसाइट से जाके आप जो हम इनका टाइम टेबल है वो भी जो है घोषित हो गया है, तो वो भी आप डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें क्या बताया गया है फ्रेंड्स इस न्यूज़ के अंदर कि राज्य सरकार, जो राजस्थान सरकार है, उन्होंने दसवीं और बारहवीं की जो शेष परीक्षाएं हैं उनका शनिवार रात को ही घोषित कर दिया है। ठीक है, बारहवीं की जो परीक्षा है उसकी शुरुआत जो है अट्ठारह से तीस जून के मध्य होगी, यानी अट्ठारह जून से स्टार्ट होगा और तीस जून तक चलेगा। वहीं दसवीं क्लास की जो परीक्षाएं हैं वो सत्ताईस जून से स्टार्ट होकर तीस जून तक चलेगी। ठीक है फ्रेंड्स, बारहवीं की शेष परीक्षाएं जैसे पहला है गणित, गणित विषय की जो परीक्षा है वो अट्ठारह जून को, सूचना प्रौद्योगिकी और प्रोग्रामिंग विषय की जो परीक्षा है वो उन्नीस जून को, भूगोल व्यवस्था अध्ययन विषय की जो परीक्षाएं हैं वो सोमवार बाईस जून को होगी, गृह विज्ञान जो है उसकी परीक्षा जो होगी तेईस, मंगलवार तेईस जून को होम साइंस का। फिर चित्रकला विषय की जो परीक्षा है वो बुधवार चौबीस जून को होगी। हिंदी साहित्य, उर्दू साहित्य, सिंधी साहित्य, गुजरात साहित्य, लाइक जो थर्ड लैंग्वेज है उनकी परीक्षाएं होगी गुरुवार पच्चीस जून को। और जो संस्कृत साहित्य विषय की जो परीक्षा है वो शुक्रवार छब्बीस जून को होगी। अंग्रेजी साहित्य टंकन लिपि, राइट, जो टाइपिंग है, टाइपिंग का जो है वो हिंदी और इंग्लिश का जो टाइपिंग है वो सत्ताईस जून को होगा। कंठ संगीत या नृत्य कथक या वाद्य संगीत विषय की जो परीक्षाएं हैं वो उनतीस जून को होगी। मनोविज्ञान विषय की जो परीक्षाएं हैं वो तीस जून को होगी। तो ये जो है जो बारहवीं की जो परीक्षाएं हैं, राजस्थान बोर्ड की जो बारहवीं की परीक्षाएं हैं उसका ये पूरा टाइम टेबल है। तो फ्रेंड्स इसको आप नोट कर लीजिए, जिससे आपकी जो बारहवीं के एग्जाम में इसमें आपको हेल्प मिलेगी। ठीक है, फिर है दसवीं की शेष क्लास की जो शेष परीक्षाएं हैं उसमें क्या क्या रह गया है उसको हम देख लेते हैं। अभी परीक्षाएं जो है वो सोमवार उनतीस जून और गणित परीक्षा विषय की जो परीक्षा है वो मंगलवार तीस जून को होगी। ठीक है, माध्यमिक व्यवसाय की जो शेष रही परीक्षा सत्ताईस जून को होगी और उच्च माध्यमिक व्यवसाय की जो शेष परीक्षा है वो बीस जून को होगी। ठीक है, प्रवेशिका की जो शेष परीक्षा है सत्ताईस से तीस जून के मध्य होगी। वरिष्ठ उपाध्याय की परीक्षा अठारह से तीस जून के मध्य होगी। बोर्ड के सचिव अरविंद कुमार सेंगवा ने बताया कि परीक्षाओं के आयोजन में सोशल डिस्टेंसिंग की पालना की जाएगी। कोविड दो हज़ार उन्नीस को ध्यान में रखते हुए ये सारे रूल्स बनाए जाएंगे। कोविड दो हज़ार उन्नीस की वजह से ही ये एग्ज़ाम जो हमारे डिले हुए हैं, दसवीं और बारहवीं के जो बच गए एग्ज़ाम उनका जो है दोबारा से कराने, उनको उनकी जो शेष एग्ज़ाम है उनको कराने का जो है वो बोर्ड ने निर्णय किया है, राजस्थान बोर्ड ने निर्णय किया है। और वो इस हिसाब से ये न्यूज़ है। और इसके बाद ये जो पेपर है ये अट्ठारह तारीख से और जो, जो दसवीं के पेपर है वो सत्ताईस जून से स्टार्ट हो जाएंगे, सत्ताईस से लेकर तीस जून के अंदर ये पेपर खत्म हो जाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आप इस न्यूज़ को देखोगे तो आपको इसमें बहुत हेल्प मिलेगी। आपका जो ये एग्ज़ाम है वो आपकी उसकी प्रिपरेशन आपको स्टार्ट कर देनी चाहिए। Okay, thank you friends.
यस, नेक्स्ट न्यूज़ जो निकल के आती है वो है फ्रेंड्स, प्रदेश में महाविद्यालयों व विश्वविद्यालयों में 15 जून तक का अवकाश कर दिया गया है। ठीक है, जो कोविड 2019 को देखते हुए, कोरोना संक्रमण को देखते हुए विश्वविद्यालय और महाविद्यालयों में 15 जून तक के लिए अवकाश घोषित कर दिया गया है। यानी 15 जून तक जो ग्रीष्मकालीन अवकाश था उसकी अवधि बढ़ाकर 15 जून तक बढ़ा दी गई है। ठीक है, गौरतलब है कि पूर्व में महाविद्यालयों विश्व विश्वविद्यालय में 16 अप्रैल से लेकर 31 मई तक अवकाश घोषित किया गया था, लेकिन अब इसको 31 मई से बढ़ाकर इसको जो है 15 जून तक के लिए बढ़ा दिया गया है। 15 दिन के लिए और एक्सटेंड कर दिया गया है। कहाँ पे जो विश्वविद्यालय है, जो यूनिवर्सिटीज़ है, उनके अंदर जो ये छुट्टियाँ थी, ग्रीष्मकालीन अवकाश था, वो जो है सोलह तारीख से लेकर सोलह अप्रैल से पहले इकतीस मई तक था, अब इसको पंद्रह जून। यस, नेक्स्ट है कॉलेज में दाखिले की जो गाइडलाइन है वो जारी कर दी गई है। ठीक है, जो एडमिशन से रिलेटेड जो अभी अभी तक कन्फ्यूजन चल रहा था उन सबको डिक्लेयर कर दिया है राज्य सरकार ने, जिससे ये किस टाइप से होंगे उन सब के बारे में हमें पता चल जाएगा। जो कॉलेज शिक्षा आयुक्त आयुक्तालय है की ओर से गवर्नमेंट कॉलेज ने फर्स्ट ईयर पीजी प्रीवियस के ऑनलाइन एडमिशन की जो गाइडलाइन है वो जारी कर दी है। आयुक्त ने आयुक्त ने आयुक्तालय ने ऑनलाइन एडमिशन प्रोसेस के तहत कॉलेज के दो फैकल्टी मेंबर को नोडल अधिकारी ऑनलाइन एडमिशन यूजी और पीजी लेवल में नियुक्त करने के निर्देश दिए हैं। ठीक है, जो भी कॉलेज है उसकी फैक, दो फैकल्टी मेंबर को दो, दो नोडल अधिकारी ऑनलाइन एडमिशन यूजी और पीजी लेवल में नियुक्ति के आदेश दिए हैं, जो कंप्यूटर में एक्सपर्ट भी होने चाहिए। गाइडलाइन के अनुसार यूजी आर्ट्स और कॉमर्स फर्स्ट ईयर के जो प्रत्येक सेक्शन में 80 और साइंस के सेक्शन में 70 स्टूडेंट होंगे। ठीक है, इनको भी डिवाइड कर दिया है। कॉलेज को ऑनलाइन एडमिशन के लिए internet connectivity, computer scanner, backup की जो व्यवस्था है वो करनी होगी। तो ये क्या हुआ है कि जो अब कॉलेज में एडमिशन होंगे, क्योंकि अब जो कोविड 2019 को देखते हुए सोशल डिस्टेंसिंग की पालना करनी करनी है, इस वजह से जो कॉलेज में जब एडमिशन की जो गाइडलाइन है वो थोड़ी चेंज हो गई है, वो ऑनलाइन प्रोसेस होगा उसका। तो कॉलेज में फर्स्ट ईयर वाले और जो पीजी प्रीवियस वाले हैं उनको एडमिशन कैसे होगा उसका ये प्रोसेस है पूरा। ठीक है, ऑनलाइन एडमिशन के लिए दो नोडल अधिकारी होंगे, उनके द्वारा ये प्रोसेस किया। यस, नेक्स्ट है सरकारी स्कूलों को मिलेगी पाँच हज़ार नौ सौ सड़सठ कनिष्ठ सहायक, शिक्षा विभाग में सात हजार पद रिक्त, नवचयनित कनिष्ठ सहायकों के पदस्थान के लिए मांगा मार्गदर्शन। ठीक है, सरकारी स्कूलों में जो अब है मिलेंगे पाँच हज़ार नौ सौ सड़सठ नए कनिष्ठ सहायक मिलेंगे। शिक्षा विभाग की स्कूलों को शीघ्र ही पाँच हज़ार नौ सौ कनिष्ठ सहायक मिलेंगे। राज्य अधीनस्थ बोर्ड चयन बोर्ड जयपुर की ओर से सरकारी विभागों के लिए लगभग बारह हज़ार कनिष्ठ सहायकों का चयन हुआ है। इसमें शिक्षा विभाग में पाँच हज़ार नौ सौ सड़सठ कैंडिडेट मिलेंगे। ठीक है, जो अभी एल डी सी 2018 के अंदर जो एग्जाम हुआ है तो उसमें से जो एल डी सी जो अभी सेलेक्ट हो गए हैं कैंडिडेट, उनके लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं पहले तो। और जो सेलेक्ट हो गए हैं उनको अब जो है पाँच हज़ार नौ सौ सड़सठ जो है उनको स्कूलों स्कूल के सरकारी स्कूलों के लिए उन, उनको नियुक्ति दी जाएगी। ठीक है, माध्यमिक शिक्षा निदेशालय के उप निदेशक प्रशासन के ने सभी संयुक्त निदेशक स्कूल शिक्षा से अपनी संबंधित जिलों के कार्यालयों और स्कूलों में कनिष्ठ सहायकों के रिक्त पदों की सूचना मांगी है। वहीं राज्य राज्य के ग्राम पंचायतों के स्कूलों की पीईओ निरंतर अपने एलडीसी के रिक्त पद भरने की मांग कर रहे हैं। ठीक है, इसलिए ही अब जो है सात हज़ार पद रिक्त हैं शिक्षा विभाग में, उन सबको भरने का जो ये कार्यक्रम है वो स्टार्ट किया जाएगा। यस, नेक्स्ट न्यूज़ है फ्रेंड्स, इग्नू के विद्यार्थी 30 जून तक कर सक जमा कर सकेंगे ऑनलाइन असाइनमेंट। जो इग्नू के विद्यार्थी हैं उनको जो ऑनलाइन असाइनमेंट जमा करना होता है उसकी जो डेट है वो 30 जून तक बढ़ा दी गई है। ठीक है, इग्नू अध्ययन केंद्र में पंजीकृत व अध्ययनरत विद्यार्थियों के ऑनलाइन असाइनमेंट जमा कराने की जो अंतिम तिथि जून 2020 परीक्षा के फॉर्म भरने की अंतिम तिथि 30 जून तक बढ़ा दी बढ़ा दी है। ठीक है, ऑनलाइन असाइनमेंट जमा कराने संबंधित निर्देश जो विद्यार्थी दूरभाष की ओर से अध्ययन केंद्र से प्राप्त कर सकते हैं। अनुसूचित जाति व अनु, अनुसूचित जाति व अनुसूचित जनजाति के लिए इस विवि की ओर से चलाए जा रहे सौ पाठ्यक्रमों में निःशुल्क प्रवेश की सुविधा शुरू कर दी है। किसकी, किसके लिए? अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए जो है निःशुल्क प्रवेश की जो सुविधा है वो शुरू कर दी गई है। जून 2020 सत्रांत की जो परीक्षा है अभी कोरोना महामारी व लॉकडाउन के कारण स्थगित है। किसकी? इग्नू यूनिवर्सिटी की। ठीक है, लेकिन जो असाइनमेंट है वो आप 30 जून तक जमा करा सकते हो यहाँ पे। यस फ्रेंड, नेक्स्ट जो है वो है C A परीक्षा 2020 बदल सकेंगे एग्जाम सेंटर। जो C A के विद्यार्थी हैं जो परीक्षा देंगे अभी 2020 के अंदर, वो अपना जो एग्जाम सेंटर है उसको चेंज कर सकेंगे। ऑनलाइन करेक्शन विंडो जो है वो फिर से खुलेगा। ठीक है, ये इसमें है friends, Institute of Chartered Accountant of India या आई सी आई ने ऑनलाइन करेक्शन विंडो दोबारा खोलने का ऐलान किया है। जुलाई 2020 के अंदर सेशन के जो C A एग्ज़ाम देने वाले छात्र हैं, छात्र के लिए विंडो खुलेगा। आईसीआई की ओर से जारी नोटिस में कहा गया है कि एग्ज़ाम की सिर्फ एग्ज़ाम सेंटर बदलने के लिए करेक्शन विंडो खोला गया है, यानी छात्र सिर्फ एग्ज़ाम सेंटर ही बदल सकेंगे इसके अंदर। आईसीआई की ओर से कहा गया है कि एग्ज़ाम की में के एग्ज़ाम की मीडिया में बदलाव स्वीकार नहीं किया जाएगा, यानी एग्ज़ाम का जो मीडिया उसमें बदलाव स्वीकार नहीं किया जाएगा। केवल जो ये ओपन हो रहा है ये आपके जो एग्ज़ाम सेंटर से रिलेटेड ही ओपन हो रहा है और उसी को आप चेंज कर सकते हो। ये वेबसाइट यहाँ पे दिया गया है I C A I E and A M dot I C A I dot O R G पर जाकर ये कर सकते हैं आप। यस फ्रेंड, नेक्स्ट न्यूज़ है, अब 11 अंकों का होगा आपका मोबाइल नंबर। कितने अंकों का? अभी तक जो हमारा मोबाइल नंबर था इंडिया का वो था 10 नंबर का और हमारा जो कोड था वो था प्लस नाइन वन, ठीक है। लेकिन अब जो नंबर होगा हमारा मोबाइल नंबर वो 11 अंकों का होने वाला है, ठीक है। टेलीकॉम रेगुलेटरी अथॉरिटी ट्राई द्वारा दी गई इस सिफारिश के अनुसार अब आपका जो मोबाइल नंबर है 10 की बजाय 11 अंकों का हो सकता है, ठीक है। 10 की बजाय अब ये 11 अंकों का हो सकता है। 11 अंकों का करने का देश से ज़्यादा नंबर उपलब्ध हो पाएंगे। इन सिफारिश के अनुसार लैंडलाइन मोबाइल नंबर पर फ़ोन करने से पहले जीरो लगाना अनिवार्य होगा। अगर आप लैंडलाइन नंबर पे फ़ोन कर रहे हो तो आपको जीरो लगाना अनिवार्य होगा। ट्राई ने प्रस्ताव रखा है कि मोबाइल नंबर का पहला अंक अगर नौ रखा जाए तो 10 से 11 अंकों के मोबाइल नंबर पर स्विच होने से देश के कुल 10 अरब नंबर्स की, की क्षमता हो जाएगी। मतलब 10 अरब नंबर्स की क्षमता हो जाएगी अगर आप 10 से 11 अंकों का मोबाइल नंबर कर देते हैं तो, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है यार, ये जो मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ कि जो अब मोबाइल नंबर है वो 11 अंकों का होने वाला है, क्योंकि इससे क्या होगा कि बहुत सारे लोगों को फ़ायदा होगा, बहुत सारे लोगों को नए नंबर मिल पाएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तो आज के लिए क्लोज करते हैं। ये आज का जो न्यूज़ है इसको आप देखें और फिर जो कल न्यूज़ आएगा उसको हम अपडेट करेंगे।